निकाय चुनाव का भीगुल बच चुका है और इस बीच जजर के आम लोगों ने निकाय चुनाव को लेकर अपनी अपनी समस्याएं हर्याणा न्यूस के सामदे रखी है लोगों ने बताया है कि पानी निकासी की सबसे बड़ी समस्या और बारिश के समय में जल भराब हो जाता है लोगों ने हर चौक चौराहे पर CCTV कैमरे लगाने की भी मांग की है इसके लावा लोगों ने और क्या कुछ अपनी समस्याएं बताई हैं आप खुछ सुनिए जजर नगर परिशेदे के चौनाव का जो विगुल है पूरी तरह से बच चुका है आम लोगों की क्या राय है क्या एक्सपटीज है क्या क्या चीजी होनी चाहिए चेर्मेन निक्ट होना है चेर्मेन से क्या उमीदे है पारसदू से क्या उमीदे है आम आदमी हमारे साथ है जनाब चुनाव का तकरीबन विगुल बच चुका है 17 तारीक उन चुनाव होने हैं क्या उमीदें हैं क्या चीजी होनी चाहिए क्योंकि अब शहर वादसी हैं शहर में क्या खामिया हैं जो दुरूस्थ होनी चाहिए पताएं सबसे पहले तो मैं शहर की समस्वों के बारे में जागरों करूँगा जो की हमारे जो चेर्मेन जो हमारे भावी बनेंगे उनकी लिज़े जो सबसे जैसे कि हमारे परदान जी राकेश रोड़ा वेपार मंडल के देक्ष ने बताया कि पानी निकासी की शेयर में सबसे ज़्यादा समस्य है यह समस्य तो है यह जिसका अभी तक कोई हल निकला नहीं दूसरी समस्य आवारा पशु हैं जो सारा देन उपर से नीचे तक ब swallow करते हैं पूँद्र है पप्लिक जाये तो जाये काँ अलगज मुद्ड़े थे अलगज चीजे थी उन्होंने साथ र पर कहा कि सूरक्षा बड़ा ब्रॉक्षा है उसके बाद गया उसके बारन सका उन्दे मैं अमारा पसु के बारे में बताया अन्येने सुई जो वो एस्वीद्ध-दय यहां पर चल रहे है सातव पर उन्होंने कहा कि अगर मैं बात करूं पीने के पानी घुथूद्ध। थाया फूरी तरह से यहां पर दिए प्यूद्ध का पानी यहां पर नहीं आता है रोड लाइटे नहीं है जाम लगा होता है अगर सरकार सी तरह के से एक master planning तयार करें तो जो व्यापारी है और आम जन है उसको पूरी तरह से चुना जाए जो जो एस विदाएं हैं जो जिनके बारे में ये लोग चाहते हैं उनको पूरी तरह से इंप्लिमेंट